होटल दा ग्रैंट पैलेस, लग्जरी डीलक्स रूम, स्वीट रूम, स्टेंडर रूम, क्वीन फामिली रूम, साही वाटिका के पास बोपाल रोड, सागर, मद्ध ब्रदेश शिप्पुरी में एक युवक प्रधान मंत्री आवास योजना की धनराशी ना मिलने से, पानी की टंकी पर चुड़कर आत्म हत्या की कोशिश करने लगा चानकारी मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँची और युवक से कारण जाना, तब युवक ने एक पत्र नीचे फेका, उसे पढ़कर पता चला कि उसे प्रधान मंत्री आवास योजना की धनराशी नहीं मिली है पुलिस द्वारा भरुसा दिलाने के बावजूद भी युवक नीचे नहीं उत्रा, तो दो सिपाही साधिक अपड़ों में टंकी पर पीछे की ओर से चड़ गए और युवक को पकड़ कर सुरक्षित नीचे ले आए वहीं इस मामले को लेकर फिजीकल थाना ब्रभारी का कहना है कि युवक आवास योजना का पैसा नहीं मिलने के कारण टंकी पर चड़ा था और आत्मत्या की कोशिश में था ये समस्या नगरपालीका से संबंदित है हमने दोस्ते पाही टंकी पर चड़ाए जो युवक को पकड़ कर नीचे भी ले आए अब नगरपालीका से बात की गई है उनकी समस्या को हल किया जाएगा आज सुबह करीबन एक घंटे पहले सूचना पराप्त हुई कि पानी की टंकी के उपर एक युवक चड़ा हुआ है जो कि आत्मत्या करने का पैयाज कर रहा है तो उसकी कोई परेशान ही होगी जब उसने ऐसा कदम उठाया तो तुरंत उसको संग्यान में लिते हुए जानकारी को पलिस फोर्स ततकाल मौके पर पहुँचा और वो विवक उपर चड़ा हुआ था तो नीचे से उसकी समस्या है तो उससे काफी समझायश दी गई कि भी नीचे आ जाओ उसका जो भी ये सॉलुशन कर लिया जाएगा लेकिन वो मानने को तयार नहीं था तो अपनी हिकमत अमली से पुलिस के दो जवान से विल ड्रेस में बलाए गए उनको शूज उनके उतरवा के पीछे के रास्ते से उनको बिनावाज किए उपर चड़वाया गया और नीचे कुछों के दौ़ारा प्लीस फोर्स के दौरा उसको बातों में ज़ाया गया उपर जो जवान चड़े थे उनने बड़ी अपना अच्छा काम किया एकमत अमली से जाके उनने उसको पीछे से पकड़ा और उसको न शिप्पुरी से राकेश भोज, सागर टीवी नियूज हमारा पता है साइवाटिका के पास बोपाल रोड, सागर, मद्धिप्रदेश हमारा नमबर है 7489288455, 9630118455